जुलाई की रात प्रोफिसर कॉलनी सावनेर सिद गजानन महराज मंदिर में अग्यात चोरों ने दान पेटी तथा चांदी की मूर्ती चोराने का मामला उजागर हुआ था इस मामले में सावनेर पुलीस द्वारा चोरों को पकड़ कर उसे चोरी का सामान तथा कुछ नकत बरामत कर चोरी का परदा फाश किया गया उक्त घटना में शामिल एक अन्य चोर फरार होने में सफल हुआ है 26 जुलाई 2023 को पुलिस सदिक्षक विशाल आनन अपर पुलिस सदिक्षक सामनेर पुलिस उपविभाग यदिकारी के मार्धरशन में रविंद्र मानकर थानेदार पुलिस स्टेशन सामनेर ने दाउद मुहमद आदी ने उक्त अपराद में अग्यात आरोपी की तलाश करके आरोपी का रुपेश चंद्रभान अतराम उम्रे 23 वर्ष पता लगाया जोकी निवासी आदिवासी चौक वाटकरमांग चार विसापूर बलाशा जिला चंद्रपूर का है उसे गिरफतार कर गजानन महराज मंदिर में प्रोफेसर कॉलोनी वाटकरमांग 6 सावने की दान पेटी से चुराए गए नोट एवम चिलर पैसे कुल 23,604 रुपे और हो पुदृता के अपराद में चोरी किये गए माल से दो चांदी की पायल और एक बच्ची के हाथ की पायल 15,00 रुपे का माल जब्त किया गया साथी तीसरे अपराद में धारा 457,380 भादवी के अपराद में अभी उक्तुद्वारा हनुमान मंदिर की दान पेटी से चोरी किये गए नगदी में से 1100 रुपे के कुल 31,240 रुपे बरामत किये गया उक्ता आरुपी के कबजे से माल बरामत कर लिया गया साथी उक्ता अपराद में अग्यात आरुपी को 12 घंटे के बीतर गिरफतार कर आरुपी द्वारा तीन चोरी की वारदातों का खुला सा किया गया अपरादी को साथी न नियायाले में पेश कर, पुलिस्ने मांड ले कर आगे की जाच थानेदार, रविधर मांकर के मार्गदशन में सायग थानेदार विक्की लोकडने, सायग पुलिसनी रिफ्षक सुरेंद्र वासनिक पसचिं लोनारे आगे की जाच कर रहे हैं जिसमें और पी मामले उजागर होने के आसार है। जलाश करने के बाद में आरोफी रूशेश चंद्रबान आत्रा उम्र 23 साल रहने वाला है आजिवासी चोग वाट क्रमानक चार गिसापूर प्रसिल बल्लार्शा जिल्ला चंद्रपूर इसको तावे में लिया गया। उसके पास से 21,204 उपर जब तत गिये। उसमें प्रोफेसर कॉल्मी के जो संत गजानान महराज मंदीर है। उसमें रप्तम है और हनुमान मंदीर में जो चूगी हुई थी उसका भी अमाउंट है और एक धरपूरी और हुई थी उसमें जो चांदी के मंगटे और जोड गए थे वो भी जब्त किये गए। अर उस आरोपी के जरिये तीन गरपूरी के घुलासा कीया गया है और उसमें एक आरोपी खरार है उसका शोच जारी है। आरोपी कुंशता जारी है और कुंशता जारी है और मामले उजहागर होने की बुंदाई ये।